गुड इवनिंग डियर स्टूडेंट आज हम लोग तृतीय पाठ है स्वावलंबनम पढ़ने जा रहे हैं क्लास सेवन का, जो कि है कृष्णमूर्ति श्रीकंठश्च मित्रे आस्तम। कृष्णमूर्ति और श्रीकंठ आप मित्र थे। श्रीकंठस्य पिता समृद्ध आसीत्। श्रीकंठ के पिता समृद्ध थे, धनवान थे। अतः तस्य भवने सर्वविधानि सुख साधनानि आसन। इसलिए उनके घर में सभी प्रकार के सुख के साधन थे। अस्मिन् विशाल, विशाले भवने चत्वारिंशति स्तंभा आसन। उनके विशाल भवन में चालीस खंभे थे। चत्वारिंशत मतलब चालीस खंभे थे। तस्य अष्टादश प्रकोष्ठेषु पंचाशत् गवाक्षा चतुश्चत्वारिंशति द्वाराणि खट् त्रिंशति विद्युत व्यजनानि च आसन। उनके मकान में अठारह कमरों में पचास खिड़कियाँ थीं और चालीस दरवाजे थे। अष्टादश प्रकोष्ठेश प्रकोष्ठेश माने दरवाजे, जो कमरे थे। कमरे में पंचाशत मतलब पचास गवाक्षा गवाक्षा मतलब खिड़कियाँ और चतुश्चत्वारिंशति, चतुश्चत्वार मतलब चवालीस द्वाराणि मतलब चवालीस दरवाजे। खट त्रिंशाति विद्युत व्यजनानि और छत्तीस, खट मतलब छत्तीस, त्रिंशात मतलब तीस, छत्तीस विद्युत व्यजनान मतलब पंखे थे। तत्र दस सेवकाः निरंतरम कार्यं कुर्वन्ति। उनके यहाँ दस सेवक हमेशा काम करते थे। परम कृष्णमूर्ति माता पिता च निर्धनौ कृष्ण दंपतौ। लेकिन कृष्णमूर्ति के माता और पिता निर्धन कृषक दंपति थे। तस्य गृहम आडंबर विहीन विहीनम साधारणश्च आसीत्। उनका घर आडंबर विहीन और साधारण था। एकदा श्रीकंठ तेन स प्रातः नववादने तस्य गृहम आगच्छत्। एक बार श्रीकंठ उसके साथ प्रातः नौ बजे, नौ वादने मतलब नौ बजे उसके घर आया। तत्र कृष्णमूर्तः तस्य माता पिता च स्वशक्त्या श्रीकंठस्य आतिथ्यम अकुर्वन्। वहाँ उसके माता और पिता अपनी स्वशक्त्या मतलब अपनी क्षमता अनुसार श्रीकंठ का आतिथ्य किए, स्वागत किए। एतत् दृष्ट्वा श्रीकंठ अकथयत, यह देखकर श्रीकंठ बोला, <clears throat> मित्र, हे मित्र, अहम भवताम सत्कारेण संतुष्टो अस्मि। मैं आपके सत्कारेण सत्कारेण मतलब सत्कार से अत्यंत संतुष्ट हूँ। केवलम इदमेव मम दुखम, केवल मुझे इतना ही दुख है, यत तव गृहे एको अपि भूत भृत्य नास्ति। भृत्य मतलब नौकर चाकर, कि तुम्हारे घर में एक भी नौकर चाकर नहीं है। मम सत्काराय भवता बहु कष्टम जातम, मेरे सत्कार करने में बहुत से कष्ट तुम्हें हुए। मम गृहे तु बहवः कर्मकराः सन्ति, मेरे घर में बहुत से नौकर हैं। तदा कृष्णमूर्ति अवदत्, तब कृष्णमूर्ति बोला, मित्र, हे मित्र, ममापि अष्टौ कर्मकरा सन्ति, मेरे पास तो आठ नौकर हैं। ते च द्वौ पादौ, और वे दो पैर हैं, दो हस्तौ, दो हाथ हैं, द्वे नेत्रे, दो ने, नेत्र मतलब आँख हैं, द्वे श्रोते और दो कान हैं। एते प्रतिक्षणं मम सहायक है, यह प्रतिक्षण मेरे सहायक रहते हैं, मेरी सहायता करते हैं। किंतु तव भृत्या सदैव सर्वत्र च उपस्थित भवतम न शक्नुवन्ति, लेकिन तुम्हारे जो नौकर हैं हर जगह उपस्थित नहीं हो सकते हैं। त्वं तु स्वकार्याय भृताधीन, तुम्हारा तुम अपने कार्य के लिए नौकरों के अधीन हो। यदा यदा ते अनुपस्थिता, जब भी वे अनुपस्थित रहते होंगे, तदा तदा तुम कष्टम अनुभवसि, तब तब तुम कष्ट का अनुभव करते होगे। स्वावलंबने तु सर्वदा सुखमेव, स्वावलंबन से तुम्हें सदा सुख मिलेगा। न कदापि कष्टम, बहुत कोई भी कष्ट नहीं होगा। श्रीकंठ और श्रीकंठ बोला, मित्र, हे मित्र, तव वचनानि श्रुत्वा मम मनसि महती प्रसन्ना भव जाता, तुम्हारी बात सुन के मुझे बहुत प्रसन्नता हो रही है। अधुना अहमपि स्वकार्याणि स्वमेव कर्तुम इच्छामि, आज से मैं भी अपना कार्य स्वयं करना चाहूँगा, करूँगा। भवतु। सार्ध द्वादश वादिनम संप्रात गृहं चलें। और अब सार्ध द्वादश मतलब द्वादश और सा धन आठ साढ़े बारह बज चुका है। सांप्रतम गृहं चलाम, चलो अब घर चलते हैं। माय डियर स्टूडेंट, प्लीज़ इसे अच्छे से पढ़िए, समझिए और अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए।